डबिंग फिल्म से काफ़ी देखी हैं हाँ हाँ बिल्कुल। Dub film.
Bhojpuri में एक टाइगर है जो नाम है पावर स्टार पवन सिंह। लेकिन क्या आप सभी को पता है कि साउथ का एक टाइगर है जिसका नाम है रवि तेजा। और बवाल तो जब मचा जब रवि तेजा अपनी पहली पैन इंडिया फिल्म लेकर आए और उसके प्रमोशन में आए पटना, तो फिर क्या बवाल मचना था और घमासान छिड़ना था जब मीडिया द्वारा रवि तेजा से यानी साउथ के बड़े सुपरस्टार से भोजपुरी का किंग कौन है, भोजपुरी का सबसे बड़ा स्टार कौन है, ये सवाल पूछा गया। तो इस पर रवि तेजा का क्या जवाब था ये तो आप सभी को हम आगे बताएंगे। लेकिन इससे पहले जान लीजिए कि रवि तेजा का टाइगर नागेश्वर राव फिल्म आ रही है जिसके प्रमोशन के लिए वो यूपी बिहार में भी जा रहे हैं। और शायद सबको पता है कि कितनी ही बड़ी फिल्म हो, अगर वो फिल्म यूपी बिहार में हिट तो शायद पूरे ऑल ओवर इंडिया में उस फिल्म को हिट होने से कोई नहीं रोक सकता। ये बात शाहरुख खान को ही पता है, ये बात सलमान खान को ही पता है। और इसी को देखते हुए यूपी बिहार के करोड़ों ऑडियंस को अपनी तरफ खींचने के लिए रवि तेजा की ये फिल्म आप सभी के नज़दीकी सिनेमाघर में तो लगेगी। और जब रवि तेजा से मीडिया द्वारा सवाल पूछा गया कि आप तो बिहार आए हैं, लेकिन क्या आप बिहार के बारे में, उनके एक्टर्स के बारे में कितना जानते हैं, क्या साउथ में भोजपुरी गानों को और फिल्मों को देखा जाता है, तो शायद इस पर रवि तेजा ने हंसते हुए जवाब दिया और उनका बयान था चौंकाने वाला कि साउथ किसी इंडिया से अलग नहीं है, वो भी इंडिया का हिस्सा है। और हम सभी भोजपुरी के काफ़ी एक्टर्स को जानते हैं, जैसे रवि किशन, क्योंकि रवि किशन तो काफ़ी फिल्मों में काम कर चुके हैं साउथ में और वो काफ़ी उनके अच्छे दोस्त भी हैं। तो इसके बाद रवि तेजा का बयान था कि वो लॉलीपॉप सॉन्ग है जो साउथ की डीजो पर वो कई बार सुन चुके हैं और उन्हें गाना काफ़ी अच्छा लगता है। उन्हें पता है कि बिहार का काफ़ी बड़ा गाना है, काफ़ी फेमस गाना है। वैसे अगर आप भी यूपी बिहार के हैं तो शायद चैलेंज काफ़ी बड़ा आ रहा है साउथ से इस बार 20 अक्टूबर को, क्योंकि 20 अक्टूबर को ही रवि तेजा की ये फिल्म सिनेमाघर में लग रही है यूपी बिहार में भी। तो ये पवन सिंह की हर हर गंगे फिल्म भी 20 अक्टूबर से आप सभी नज़दीकी सिनेमाघरों में लगेगी। यानी कह सकते हैं कि बिहार में रवि तेजा की फिल्म टक्कर देने के लिए पावर स्टार पवन सिंह की फिल्म को दस्तक देने जा रही है। और शायद वो तो समय बताएगा कि यूपी बिहार में किस फिल्म का बोलबाला चलता है, रवि तेजा की फिल्म का या फिर पावर स्टार पवन सिंह की फिल्म का। वैसे इन दोनों सुपरस्टार्स में आप सभी के कौन चाहिए था सुपरस्टार, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। और इस 20 अक्टूबर को आप सभी इन दोनों में से कौन सी फिल्म देखेंगे, हर हर गंगे या फिर टाइगर नागेश्वर राव, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।